है वाक्त्स देटिध है वाट फ्लीटीफलन वीपल होप यऊर फाइं गाइस आजके सुनर में आपके फ्लाइट कंट्रोर बोड और जो क्वेरी जा जो के माइन दो वमक्राइब कैसे सिक्छाय कैन्ट नोग की कंड़ा थी प्लाइट थी न ही यूज करणा से और सब्सक्राइब एक प्रीस पर रहे है वह पूरा देखना आपको ऊंदा प्लाइब कल रहा है उसके बारे में इंफर्मेशन देने वालों वो प्रिया आपको मिलने वाले अगर वीडियो को पसंद आता है तो लाइक कर देने उसके साथ चानल को सब्सक्राइब कर देना है तो चलिए गए जड़ी से वीडियो शुरू करते हैं तो बहुत सरे लोग जो फर्स टाइम अपन मैं सोचा था बहुत सरे लोगों ने भी मुझे मैसेज किया था कि उसकी उपर एक डिडिकेटेड वीडियो बनाओ ताकि हमारा जो कंफुजन है वो दूर हो सके और कौन सा फ्लाइट कंट्रोल बोर्ड यूज़ करना सही होगा और कौन सा नहीं यूज़ करना चाहिए उसक लोड करके रखिये तो वीडियो देख सकते हो और कंट्रोल पर के बारे में एक डीटेल वीडियो सेपरेट डीटल्स वीडियो आवेलेबल है चालल के उपर आपको इन लिस्ट में से कौन सा भी राइट कंट्रोल बोर्ड अगर पसंद आता है तो उसके रिलिटेड इंफर व्लाइट कांट्रोर्रोर्ड और आप दिटेल के अगर प्रैस की बात करो तो इंडियर मार्केट में तकरीबान रुपीस से 1,300 रुपीस के आश्काट आपको मिल जाएगा यह जो फ्लाइट कंट्रोर बोड़ जीपीज भी सपोर्ट करते हैं तो आप एक्स्ट्रा से जीपीज इसमें डाल सकते हो एप्लिकेशन की बात किजा है तो यह जो फ्लाइट कंट्रोर बोड़ है अगर आप नॉर्मल एक FPV ड्रोन बना रहे हो या फिर 350, 350 mm का अगर फ्रेम है नॉर्मली छोटा फ्रेम है तो उसकेस में यह फ्लाइट कंट्रोर बोड़ यूज कर सकते हो अगर प्रोग्रामिंग की बात करें तो यह उसके लिए आपको अगर कि educators कि यीजिण बीटा फ्लाइट की बलाइट को सकते हैं आप को मांता हूं इसकी करने में लेकिन अगर आपका पर आपको stability भी चाहिए open source flight control board चाहिए तो यह प्लाइट कंट्रोर बोड के साथ में आप जा सकते हो उसके बाद में next flight control board वोड़े वोगा इस के के 2.1.5 तो अभी यह flight control board तो सभी लोगों को पता हुआ क्योंकि यह मतलब जो भी लोग नए इस फिल्ड में आते हैं तो सबसे पहला जो flight control board उनको दिखाए देता यही है के के 2.1.5 flight control board तो सबसे पहली बात तो यह जो फ्लाइट कंट्रोर बोड हर मॉडल को वह सपोर्ट करता है तो आप कौन सा भी अगर ड्रोन बिल्ड कर रहे होगे एक से फिक्स्ट विंग तो उसकेस में आप सारे जो मल्टी रोटर्स को यह सपोर्ट करते हैं अगें को से फ्लाइट कंट्रोर बोडस इसके फेक वारिजिनल मतलब लोगों कुझ और बनीचालता की ओर यह जा रहाया फिर एक साइड में यह बहुत सारे प्रोब्लम सोते उसके मैंने वीडियो अल्री बना कि रख्याकि कि आ क्या क्या आता है कैसे सुसको सौल कर ने वह दो वी इसकी जो रेंज प्राइसिंग की वह तकरीबन 1,500 से लेकर 1,600 रुपीज में इंडियन मार्केट में मिल जाता है इसके लिए जो जो लोग है इसे यूज करना पसंद करते हैं उसके बाद में थर्ड नमर पर यहां पर आता है और यह जो है एक बहुत ही अच्छा फ्लाइट कंट्रोल बोड है बजेट में इसके जो प्राइस थोड़ी ज्यादा बल जाती है कि मतलब बजेट में नहीं कह सकत थोड़ा प्राइस है अगर आप सिफ फ्लाइट कंट्रोल बोड लो तो यह बजेट में आ सकते हैं फ्लाइट कंट्रोल बोड की प्रैस तक्रिवन 4800 रूपीज के आस पास है अगर आप GPS वगए बात नहीं करने सिफ फ्लाइट कंट्रोल बोड आप पर्चेस करते हो यहां पर मैंने एक इंक्लूड नहीं किया बहुत सरे लोग सोच रहोंगे कि इसके बाद में आना चाहिए था सीची तडिया के के फ्राइट कंट्रोल बोर के बाद में बड़ गया अगर आप नया कोई यूज करना चाहते हो और आपको दिख रहा है कि एक फ्राइट कंट्रोल बोर आप जितने भी पेसे उसके उपर इंवर्स करने वाले हो चाहे हो आपको 2,000 रुपीज में मिले या फिर आप फुल किट पर्चेस कर रहे हो उसमें प्रॉब्लम आने ही वाला है बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आता है अगर यह फ्लाइट कंट्रोल बोर चल गया तो अच्ष रहेम इसके ऊपर मैं वीडियो बनाके रखे अल्री कि अगर आपके पास अगर गलती सही ओ अब गया हो गई नियुकर करसक केव फोड़ी आप खेस अब्सकर कान फॉडांए कुश बाहन को पूरा दिन फैन पर फीचर ge तो भूपर आता है आप तो नहीं सकते हैं अगर आपको नहीं चाहिए तो आप दीज़िया फ्लाइट कंट्रोर बोर्स के साथ में जा सकते हो इस चाहिए अगर आपने नोटिस किया हो कि ऊफिचली उसकी फ्राइस जीए वह थोड़ी बढ़ चुके DJI के flight control board की तो अभी इसकी पीछे का exact reason मुझे भी नहीं पता है मुझे भी थोड़ा दूबना पड़ेगा लेकिन जो flight control board DJI का पहले 6500 रुपीज में आता था फुल किट वही उसकी जो प्राइस अभी 10,000 रुपीज हो गई है और जो DJI M V2 था जिसकी प्राइस इंडियन मार्केट में 15,000 से लेकर 16,000 थी उसकी प्राइस अब उससे बढ़कर 22,000 से 25,000 के आसपास हो चुकिए तो इसकी वज़े से लोग अभी में भी उसका यूज करना थोड़ा कम कर दे और जो उसके साथ में ओपन सोर्स के साथ में जाए अभी प्राइस DJI M light की बढ़ चुकिए तो इसलिए जो कंपेर कंपेरिजन होता था पिक्स ओक फ्लाइट कंट्रोर बोड और रेम लाइट का वह भी नहीं कर सकते क्योंकि प् बजट अच्छा है राइक बड़ा एपलिकेशन है तो वह यूस कर सकते हो वह है कंट्रोर भाइट शरी पिक्सओं पूपाइट सब्सक्राइट तो प्डीक और गल्ग के उसके जो इसके साथ में जो जी पीशे इसमें आप आपको डूए अट गया ज्यूब गेड़ चैनल आपको मिल जाएगे जो फेल से अच्छा है लाइक और उसमें जो सेकंडरी जो प्रोसेसर से यूनित है वह भी बहुत ही अच्छे प्राइमरी भी बहुत ही अच्छे उसके बाद में रिदेन टाइम्यूस सिस्टेम इसमें अविलेबल एगाई त्री ट्री ट्रीपल आई स्थारी हाई कॉल्टी का फ्लाइट कंट्रोलर बॉड्ट से भाइगे ट्री टों वकिलिकेशन चीज़ा यूडगन यूज कर रहे हो लेकिंथे झाए टो फ्लाइट कंट्रोलर बॉड्ड वार्चेस कर उसकति प्रों और भी बहुत सरे आवेलेबल है मैंने वीडियो बना के रखाई डिपेंड करता है अपले अप्लिकेशन की उपर बट 99.9 केसे में लोग जो वो पिक्सक 2.4.8 के साथ में फिलाल के कंडिशन में जा रहे है क्योंकि डीजा है कि प्राइसिस भी एक तडब जो आसमन चूने प्राइस कर सकते हो तो अगर आपको कोई भी सजेशन और कोई भी क्वेरियो इस वीडियो में तो आप मुझे नीचे कमेंट करिएगा मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूँगा अगर आपके पास कोई रिकमेंडेशन आफ लाइट कंट्रोल बोट से बारे में तो आप वह भी वीडियो में बता सकते हो नीचे कमेंट करके बता सकते हो तो उसके उपर भी जो लोग अपना ओपियोन दे सकते हैं यह अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप इंस्टाग्राम के उपर जाके मुझे इम कर सकते हो एक प्लाइज देने की में कोशिश करूँगा अग झां जबेयो सकते हो ऊबड़ के झाली हो आपको तो एश तो तो इसाधर गाम कोशल वाह प्लाइज सवाल हैर जाया सकते हूः color कोशल थाव प्लाइब maar प्लाइब भी सकते हो अपार आपको बोर्भान खरतासा सकते हर शकते हैं तो इंस्वड़ रतासाल शीब़बबेहि